हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Std-8 CBSE का एक्सरसाइज 8.1 देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट दिया हुआ है, find the ratio of the following. First example देखते हैं उसमें का, speed of the cycle is 15 kilometre per hour to the speed of scooter is 30 kilometre per hour. अभी हमें ratio निकालना है। Ratio निकालते समय फर्स्टली हमें ये ध्यान देना है कि दोनों जो हमें जिसका ratio निकालना है उसका यूनिट सेम है क्या। यहाँ पे साइकिल का जो स्पीड दिया हुआ है 15 किलोमीटर पर आवर दिया है और जो स्कूटर है उसका स्पीड दिया हुआ है 13 किलोमीटर पर आवर, यानी दोनों का यूनिट कैसा है बच्चों, सेम है। दोनों का यूनिट यदि सेम है तो हम आसानी से ratio निकाल सकते हैं। यहाँ पे हम ratio कैसा राइट डाउन करेंगे, दोनों का ratio निकालना है, यानी speed of cycle to the speed of scooter. Cycle का स्पीड कितना है, 15 kilometre per hour upon scooter का स्पीड कितना दिया है, 30 kilometre per hour, equal to 15 upon 30 equal to 15 one ज़ा 15, 15 टू ज़ा 30, यानी 1 अपॉन टू ये हमें मिल गया ratio. इस, इसको ही हम ratio को, उम, कैसे राइट डाउन करेंगे, वन टू टू, यानी वन टू टू हमारा ये बन गया ratio, यानी speed of the cycle to the speed of the scooter, ये दोनों, दोनों का ratio कितना मिल गया हमें, वन टू टू। देखो बच्चों सेकंड एग्जांपल देखते हैं, 5 मीटर टू 10 किलोमीटर। अभी फर्स्टली हम देखेंगे इसका यूनिट सेम है क्या। यहाँ पे यूनिट मीटर दिया हुआ है, यहाँ पे यूनिट किलोमीटर है, दोनों का यूनिट सेम नहीं है, इसलिए हम ratio आसानी से नहीं निकाल सकते। पहले दोनों का यूनिट हम सेम करेंगे, उसके बाद हम ratio राइट डाउन कर सकते हैं। इसलिए यहाँ पे मीटर दिया हुआ है, ये जो किलोमीटर है इसको भी हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे। 1 kilometre equal to 1000 metre, therefore 10 kilometre equal to 10 multiply by 1000 metre. अभी इसको ratio के फॉर्मेट में राइट डाउन करते हैं। देखो ratio निकाल रहे हैं हम 5 मीटर टू, अभी ये जो किलोमीटर का कन्वर्जन किया मीटर में उसको हम नीचे राइट डाउन करेंगे। Ratio equal to 5 metre लिखा हमने और उसके नीचे ये 10 किलोमीटर का जो मीटर में कन्वर्जन किया वो राइट डाउन करेंगे, यानी 10 मल्टीप्लाई बाय 1000। अभी ये भी बन गया हमारा मीटर। अभी मीटर मीटर कैंसिल कर देंगे, यानी 5 अपॉन 10 मल्टीप्लाई बाय 1000। अभी ध्यान से देखना है बच्चों क्या क्या कैंसिल कर रहे हैं हम लोग। 5 वन ज़ा फाइव, फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, यानी 1 अपॉन टू मल्टीप्लाई बाय one thousand equal to one upon two thousand. और इसको ही हम कैसे लिख सकते हैं, वन टू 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 थाउजेंड। ये हो गया हमारा ratio. नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, उसमें ही थर्ड एग्जाम्पल दिया हुआ है, फिफ्टी पैसे टू रुपीज फाइव। यहाँ पे भी देखो बच्चों, दोनों का यूनिट सेम है क्या? नहीं है, दोनों का यूनिट सेम नहीं है। एक का यूनिट दिया हुआ है पैसे और सेकंड दूसरे का यूनिट दिया है रुपीज। अभी दोनों को हम पैसे कर लेंगे, यानी उसका यूनिट दोनों का सेम कर लेंगे। पहले वन रुपीज यानी कितने पैसे? हंड्रेड पैसे, वन रुपीज के हंड्रेड पैसे। तो फाइव रुपीज के कितने पैसे? फाइव रुपीज यानी फाइव हंड्रेड पैसे। अभी ये फिफ्टी पैसे और ये फाइव हंड्रेड पैसे दोनों के यूनिट सेम हो गए। अभी हम ratio लिखेंगे। Ratio कैसे राइट डाउन करेंगे हम? Ratio इक्वल टू पहला क्या था, फिफ्टी पैसे अपॉन नेक्स्ट फाइव रुपीज़ के कितने पैसे बन गए, फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड पैसे। दोनों का यूनिट कैसा है, सेम है, इसलिए fifty upon five hundred, zero cancel zero cancel, five one ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव जीरो ज़ा, यानी क्या मिला हमें, वन अपॉन वन अपॉन टेन। इसको ही हम ratio कैसे राइट डाउन करेंगे, वन टू टेन। आज हमने एक्सरसाइज Exe-8.1 उसमें के जो क्वेश्चन नंबर वन दिया था उस उसमें के तीनों एग्जाम्पल देख लिए। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो शेयर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। Thanks for watching this video.